Hello guys, this is Bhushangayakwad again. आप सभी का स्वागत है फिर एक बार इस नए video lecture में। दोस्तों इस video lecture में हम बात करेंगे herbicides के बारे में। जैसे कि हम अभी बात कर रहे हैं बायो कंट्रोल एजेंट्स के बारे में बात हो रही है, ठीक है। बायो कंट्रोल एजेंट्स में हमने देखा बैसिलस थुरिंजेंसिस को as a bio control agent use किया जाता है ताकि वो बटरफ्लाई के कैटरपिलर लार्वा को कंट्रोल कर सके, ठीक है। वैसे ही ट्राइकोडर्मा को भी as a bio control agent हम यूज करते हैं जिससे कि रूट के एटमॉस्फेयर में जितने भी Microbes है उनको कंट्रोल किया जा सकता है और माइक्रोबियल रॉट डिसीज होने से रोका जा सकता है रूट्स में, ठीक है। वैसे हमने ये ऊपर का जो पूरा टेबल है वो लास्ट video lecture में डिस्कस किया है, इसकी पूरी ट्रिक मैंने डिस्कस की है, ठीक है। अगर आपने नहीं देखी तो देखिएगा ज़रूर, बहुत ही अमेजिंग ट्रिक है ये। देखिए ये ट्रिक के कुछ यहाँ पे स्नैप्स है जो कि आप देख सकते हैं, तो बहुत ही अमेजिंग ट्रिक है जो कि मैंने लास्ट वीडियो में शेयर की है। अगर पसंद आई है आपको तो इस वीडियो को भी लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। अब हम हमारे दूसरे टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जो कि है herbicides. Herbicides क्या होते हैं? जो अनवांटेड प्लांट, छोटे मोटे प्लांट हमारे फार्म फील्ड पे जो ग्रो होते हैं उनको ख़त्म करने के लिए हम कुछ केमिकल्स वगैरह यूज़ करते हैं, उनको हम herbicides बोलते हैं, ठीक है। तो बेसिकली हम केमिकल ना यूज़ करके, ठीक है, हिंदी में उसको तननाशक बोलते हैं, तो तननाशक हम ना यूज़ करके, पेस्टिस जो केमिकल herbicides है उनको ना यूज़ करके अगर हम microorganisms को यूज़ करें, ठीक है, फॉर किलिंग दैट herbicides, तो उनको हम यहाँ पे बायो कंट्रोल एजेंट्स बोल सकते हैं। Herbicides के लिए हम bio control agents microorganisms को यूज़ करते हैं। देखो तो यहाँ पे इनको वीड्स बोलते हैं। Weeds are the unwanted plant जो कि ग्रो होते हैं एग्रीकल्चरल फील्ड पे, ठीक है, पॉन्ड्स में, लेक्स में। तो ये ऐसे अनवांटेड प्लांट है जो हमें नहीं चाहिए अपने एग्रीकल्चरल फील्ड पे और फिर भी वो ग्रो होते हैं। तो उनकी ग्रोथ को अगर हमें कंट्रोल करना है तो हमें जनरली herbicides यूज करने पड़ते हैं, केमिकल्स यूज करने पड़ते हैं। और हमें पता है कि केमिकल्स माइक्रो हमारे ह्यूमन बींग्स के लिए और हमारे एनिमल्स के लिए हार्मफुल होते हैं, ठीक है। तो अगर हमें केमिकल्स को यूज नहीं करना है तो हमें किसको यूज करना पड़ेगा? हमें microorganisms को यूज करना पड़ेगा जो इसको कंट्रोल करेंगे, ठीक है। तो हम बोलते हैं weeds compete with the main crop in the farm land for water, space, mineral, light, air etcetera. देखो वीड्स जो होते हैं, वीड्स यानी जो फालतू के पेड़ होते हैं, वो हमारे नॉर्मल क्रॉप प्लांट के साथ कंपीट करते हैं for light, for air, for mineral, for water, ठीक है। तो हमारे जो नॉर्मल प्लांट को, जो हमारे फूड प्रोड्यूसिंग प्लांट है, उनको वाटर मिनरल नहीं मिलता, ये वीड्स ले लेते हैं, ठीक है, मतलब बेसिकली कंपीट करते हैं उनसे। तो इसी वजह से हमें वीड नहीं चाहिए, हमें जो प्लांट को ग्रो करना है वही चाहिए हमारे फार्म लैंड पे, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम इसको बेसिकली microorganism के मदद से किल करने की कोशिश करेंगे। देखो microbes are also used as an herbicides. Microbes को एज अ herbicides भी हम यूज कर सकते हैं to kill the dicot herbs. Dicot herb यानी डाइकॉट वीड्स को किल करने के लिए microorganism को हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। In the field of cereal, cereal यानी जहां पे हम धान वगैरह ग्रो करते हैं, ठीक है। Weeds can be killed by certain microbes. Weeds को किल करने के लिए कुछ Microbes का यूज करते हैं, तो इनकी लिस्ट यहाँ पे नीचे दी गई है। तो यहाँ पे पहला है फाइटोप्थोरा पाल्मीवोरा। फाइटोप्थोरा पाल्मीवोरा जो है वो मिल्क वीड को कंट्रोल करता है, मिल्क वीड ऑर्किड को कंट्रोल करता है। आप पाल्मीवोरा को याद कैसे रखोगे? आप देखो, आपको मेनली पाल्म याद रखना है। पाम, पाम एक ट्री होता है। पाम क्या होता है? एक ट्री होता है बेसिकली, जिसमें से मिल्क जैसा सब्सटेंस निकाला जाता है, मिल्क जैसा, ठीक है, मिल्क जैसा सब्सटेंस निकाला जाता है और उससे दारू बनाई जाती है, ठीक है, दारू बनाई जाती है जिसको टॉडी बोलते हैं, हमने पढ़ा है वो टॉडी, ठीक है, टॉडी बोलते हैं। तो ये याद रखना है आपको, पाम ट्री से मिल्क जैसा सब्सटेंस निकलता है, तो पाल्मीवोरा अगर आता है तो ये मिल्क वीड को कंट्रोल करेगा, याद रखना बस, फाइटोप्थोरा पाल्मीवोरा, ठीक है। इसके अलावा अल्टरनारिया क्रासा, अल्टरनारिया क्रासा ये जो है ये वाटर वीड को कंट्रोल करता है, वाटर हाइसिंथ को, ठीक है। तो वाटर हाइसिंथ को कंट्रोल करने के लिए अल्टरनारिया, अल्टरनारिया एक अलगी का भी नाम है, अगर आप याद करो तो अल्टरनारिया अलगी है, तो ये बेसिकली एक अलगी है, और ये अलगी क्या कर रही है, ये वाटर में ग्रो होने वाले प्लांट को ही कंट्रोल करेगी। तो याद रखो वाटर हाइसिंथ बोला है मतलब वाटर वाला प्लांट है, अलगी इसको कंट्रोल कर रही है, सिंपल है, ठीक है। इसके बाद के जो भी हम बात करेंगे, जो जितने भी यहाँ पे स्पेशीज होने वाली है, ये ये फ्यूजेरियम स्पीशीज जो है ये सिंपली वीड को कंट्रोल करती है, कौन से वीड को कंट्रोल करती है ये नाम नहीं दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि fungi को, fungi को कैसे एज अ herbicide यूज कर, किया जाता है, तो इसको माइको herbicide बोलते हैं। तो ये सारे fungi है। fungi में हमने बोला दैट इज फाइटोप्थोरा पाल्मीवोरा, ये मिल्क को कंट्रोल, मिल्क वीड को कंट्रोल करेगी। अल्टरनारिया क्रासा जो कि अलगी का एक अलगी, अलगी के नाम पे ये fungi है, ठीक है। तो ये जो fungi है ये वाटर हाइसिन को कंट्रोल करेगा। फ्यूजेरियम स्पीसीज जो है ये वीड को कंट्रोल करेगा। अब हम bacteria की बात करते हैं, जितने भी bacteria है वो वीड को कंट्रोल करते हैं, तो सीधा वीड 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 लिख देना, ठीक है। सुडोमोनास, जैंथोमोनास और एग्रोबैक्टीरियम, ये तीनों के तीनों किसको अटैक करते हैं, वीड को, वीड को और वीड को, ठीक है। बस यही लिखा है, वीड वीड और वीड को ही अटैक करते हैं। कौन से वीड को करते हैं नहीं लिखा है। तो आपको याद रखना है कि ये सारे bacteria और fungi के नाम है। fungi में आता है फाइटोप्थोरा पाल्मीवोरा, अल्टरनारिया क्रासा और फ्यूजेरियम स्पीशीज, जिसमें से फाइटोप्थोरा पाल्मीवोरा है मतलब मिल्क वीड, ठीक है। अल्टरनारिया है, अल्टरनारिया अलगी से याद करो, अल्टरनारिया वगैरह, या फिर आप याद कर सकते हो किसी भी तरीके से। अल्टरनारिया हम देखते हैं बेसिकली fungi में ही होता है, fungi में बेसिकली। तो अल्टरनारिया जो है वो किसको कंट्रोल करता है, वाटर में, ठीक है। फ्यूजेरियम कंट्रोल करता है, हम देखते हैं दैट इज वीड को, ठीक है, सीधा सीधा। और बाकी जितने भी बैक्टीरियल बायो कंट्रोल एजेंट है, बैक्टीरियल herbicides है, वो सीधा सीधा वीड को ही कंट्रोल करते हैं और किसी को कंट्रोल नहीं करते, ठीक है। इसके अलावा आगे और बात करेंगे हम, नेक्स्ट पेज पे हम बात करेंगे, और यहाँ पे कुछ insect है, insect को भी एज अ herbicide हम यूज कर सकते हैं। तो कुछ insect है जो कि herbicide का काम करते हैं, मतलब कुछ insect प्लांट की ग्रोथ को, हर्ब्स को ग्रो होने से रोकेंगे, ठीक है। तो कौन कौन से insect है, पहला है टायरिया मॉथ। टायरिया मॉथ जो है ये कंट्रोल करता है सेंशियो जैकोबैक को, ठीक है। टायरिया कंट्रोल करता है सेंशियो जेकोबैक, जेकोबैक। तो आपको ये थोड़ा याद करना पड़ेगा। बाकी ये नेक्स्ट वाला बहुत ईजी है, कैक्टो, कैक्टोब्लास्टिस जो है, कैक्टोब्लास्टिस कैक्टोरम, ये कंट्रोल करता है कैक्टिवीड को। तो देखो कैक्टो कैक्टो कॉमन है दोनों में, तो कैक्टोब्लास्टिस कैक्टोरम जो है कैक्टिवीड को कंट्रोल कर रहा है, और टायरिया मॉथ जो है वो सेंशियो जैकोबैक को कंट्रोल कर रहा है। तो ये थोड़ा आपको याद करना पड़ेगा, टायरिया जो है वो सेंशियो जैकोबैक को, या हम इसको एक इंसान के नाम तरीक नाम से भी याद रख सकते हैं, टाइ, Tyler Jacob, Tyler Jacob, Tyler Jacob. देखो अगर आपने हॉलीवुड मूवीज देखी होगी तो उसमें टाइलर और जेकब ऐसे नाम होते हैं, ठीक है। तो टाइलर, टायरिया, टाइलर से टायरिया, जेकब से जैकोबैक याद हो जाता है। तो टायरिया मॉथ जो है वो जैकोबैक को कंट्रोल करता है। ट्रिक ऐसे बनती है चुटकियों में, बस वो बनानी पड़ती है, माइंड में उतना आपको थिंकिंग एबिलिटी होनी चाहिए। ट्रिक बन गई हमारी। ट्रिक क्या है? ट्रिक है टाइलर, टाइलर और जेकब, दोनों साउथ, अ, साउथ बोलते हैं, हॉलीवुड मूवी के हीरो है, ठीक है। तो टाइलर से जेकोबैक का ये जो वीड है ये कंट्रोल होता है, टायरिया मॉथ से जेकोबैक वीड कंट्रोल होता है, और कैक्टोब्लास्टिस कैक्टोरम insect की स्पीशीज है जिससे कैक्टिस का, कैक्टस का वीड कंट्रोल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा पूरा लेक्चर जो है बेसिकली बायो कंट्रोल एजेंट तीन पार्ट में हमने ये लेक्चर बनाया और आई होप ये तीनों लेक्चर आपको समझ में आए होंगे। अगर आपने पिछले लेक्चर्स नहीं देखे तो देखिएगा जरूर, जिसमें हमने बैसिलस थुरिंजेंसिस के बारे में, इसके अलावा ट्राइकोडर्मा के बारे में एक्सप्लेन किया है और साथ ही में वो पूरी टेबल को मैंने एक्सप्लेन किया है, वो पूरी ट्रिक मैंने बताई है कि किस तरीके से वो टेबल को याद रखना है, और अभी हमने herbicides के बारे में डिस्कस कर लिया। तो बायो कंट्रोल एजेंट्स यहाँ पे पूरा पूरा टॉपिक हमारा खत्म हो जाता है। आई होप ये वीडियो लेक्चर्स जो है आपको पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो वीडियोस को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही जिंदगी के मजे लेते रहिए, दोस्तों की मदद करते रहिए, खुश रहिए। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।